दोस्तो एक गजब की टेकनिक और गजब का बिजनिस आडिया आज हम आप लोगों के लिए ले कर क्या हैं दोस्तो एक ऐसा जबरदस्त बिजनिस आडिया और एक ऐसी टेकनिक दोस्तो आपने कभी अपनी लाइप के अंदर नहीं देखे होगी दोस्तो मैंने भी फर्स टेम ए एक छोटी सी मसीन देखिए एक छोटी सी मसीन से आप इस प्रोड़क को इतनी आसानी से त्यार कर सकते हो कि किसी भी चीज की आपको ट्रेनिंग लेने की जरूत नहीं है बहुत ही आसान बिजनिस आइडिया है दोस्तो 440 रुपए का ये प्रोड़क मार्केट के अंदर आपको मिल जाता है और आप इसे 10,000 रुपए के इसाब से मार्केट में सेहल कर सकते हैं दोस्तो सारे कुरूप्स मैं आपको दिखाऊंगा कि मार्केट में कितने का मिल रहा है और कितने का भी से सेहल कर सकते हैं दूसरी बात दोस्तों सबसे अच्छी बात मैं आपको एक ऐसा तरीका बताने वाला हूँ इस वीडियो के अंदर जिससे आप इस प्रोड़क्त को चुटक्यों के अंदर मार्केट में सेहल कर सकते हैं इतनी आफसानी से सेहल कर सकते हैं कि 101% आपको एक positive result मिलेगा लेकिन दोस्तों उससे पहले मैं आपको इसके कुछ benefits बता देता हूँ दोस्तों इसके ऐसे ऐसे benefits हैं आप सोचते रहेंगे मैं guarantee देता हूँ अगर आप इस business को start भी नहीं करते हैं तो आपका एक minute भी इस वीडियो के मादम से बरबाद नहीं होगा आप यहां से कुछ ले करके जाओगे कुछ दे करके नहीं जाओगे तो सबसे पहले मैं आपको इसका एक छोटा सा एक्जांपन बताता हूँ एक छोटा सा benefit आपको बताता हूँ उसके बाद हम आगे बात करते हैं बाद जानकी प्रसाद पुलस्त है और मैं बचपन से ही मैं बाद का काम करते आ रहा हूँ तो पक्षगात लकवा है, पिलिया है, हड़ी जोड है, गठिया बाद है, साइटिका का है इनका सब को पूरा आर्वेदिक दवई से जैसे परमपरा बताये हूए है हमारे पूरवाजों ने उन ही के अनुसार से, उन ही के अनुकरांड करके मैं उनका इलाज पानी करते रहता हूँ, सेवा देते रहता हूँ मालकागनी के तेल को हम लोग पहले हम लोग अक्टूबर नौंबर में जो फूलता है उसके बाद बीज बनता है बीज बन पोठा जाता है अच्छा फली हो जाता है उसके बाद उसको ले आते हैं जंगल से उसको अपने लाके सुखा फली हो गया उसको सुखा देते हैं तोड़के लाके सुखाने के बाद में उसको उसका छिलका जो निकलता है उसको निकाल देते हैं निकालने के बाद में तेल निकालते हैं उसका बीज का पुट्टी में भर देते हैं, पुट्टी में भरने के बाद में डबाते हैं, प्रेस करते हैं, तो पुट्टी के द्वारा तेल निकाल करके उसको तेल निकाल जाता है, यह जो तेल रहता है, सुध्य तेल है परिशानी था कि वह पक्षघात के उसमें थे एक साइडर जो पूरा सुना हो गया था पूरा एक साइड जो है पूरा सुनन पढ़ गया था खाट में था काट में ही पे साप पानी कर रहा था अभी योई यडाट पानी करने से निगा दवाई वह चलने से माली शुलीश करने से इस काफी बहतर आ गया है चल फीर है अपने वीडियो के अंदर देखा कैसे इस प्रोड़क्त ने कैसे इस ओएल ने एक बेजान सरील के अंदर जान डाल देता है दोस्तों इसका सिर्फ यह कोमालकंगी तेल के बारे में जानकरी आप शेयर करूंगी यह तेल क्या होता है इसका इस्तेमल किस चीज़ में किया जाता है और इसका उप्यों किस तरह करना होता है दोस्तों मालतमनी ओईल जिसे जोतिसमती तेल के नाम से भी जाना जाता है इसे एक ओशड या पोदे जिसे सेल्स्टर स्पेनिकुलेटा कहते है इस पोदे के बीजों से हासिल किया जाता है बीजों को कोल प्रेस करने के बाद जो तेल प्राप्त होता है उसे ही जोतिसमती ओइल कहते है सेल्स टर स्पेनिकुलेटा को आइट वेद में कई नामों से जाना जाता है जिसमें जोतिसमती, जोतिसका, कटबी, पानियलता, आदी ये जो कि बुद्धी पर असरदार होता है इसलिए इसका नाम भी जोतिसमती दिया गया है मालकन भी तेल का इस्तेमाल दिमक संबंदी रोगों के इलाच के लिए किया जाता है इस तेल का इस्तेमाल मानसिक ठकान, तनाव या डिप्रेशन में रहत पाने के लिए किया जाता है इस तेल को खासी और अस्तमा के इलाच के लिए इस्तेमाल किया जाता है इसे के साथ गठिया, लकवा और मार्श पेश्यों और जोडो की सुजन के इलाच के लिए इस्तेमाल किया जाता है इस तिल में एंटी आक्सिडन और भूग को बढ़ाने वाले गुन होते हैं ये भूग को बढ़ाने के साथ साथ पाचन को भी सुधरता है इसका इस्तेमाल किस तरह करें यदि समस्या बाहरी हो जैसे जोडो के दर्थ, अलसर, त्वचया रोग, लकवा, गठिया आदी तो इसे मालिस के लिए इस्तेमाल कर सकते है और यदि नीन की समस्या मानसिक रोग, अस्थमा आदी हो तो दो से दस बुंदे दूत के साथ दिन में दो बार इसका इस्तेमाल करना पाइदे मन होता है यह ओईल आपको किस तो भी मेडिकल या आईरुवेदे की स्टोर पर आसानी से मिल जाएगा दोस्तों आपने इसके सारे बेनीफिस तो जानी लिए हैं अब मैं आपको इस प्रोडक्त बंदाना सिखा देते हूं कि कैसे आप इसका औयल सकते है उसके बाद मैं आपको इसकी पहसे संसी क्ये मर्केट नें तो पहले हम बनाना सीख लेते हैं प्योर बगएर किसी कैमिकल के बगएर किसी भी कोई भी आप उसमें कैमिकल रियक्शन नहीं करेंगे और आपके पास बिल्कुल औरिजनल हंडर परसंट और गैनिक जो है वह आएगा और इसके आपको बहुत ही जब्रस बेनिफिट्स मिलें जो पहले हम चynहीं को तो सबस्क्राइब करते हैं तो चैकर उसको प्रेस करने के लिյे थोहारन करादानी का ने तौहली साल है सिर्धन आयए और आपको यह भी मुद्टा अपको अब को जो बदार से मालकंगनी का तेल मिलें गा वह आपको कभी भी 100% प्रियु नहीं मिलेगा आपको हमेशा उसमें कुछ ना कुछ मिलावाट मिलेगी क्योंकि यह मेहां बहुत मेहां होते हैं तो अक्सार लोग जो तो इसको दो नंबर बना कर बेज दे तो आप अगर इस तो इसको बिल्कुल औरिजिनल ही इस्तमाल करेंगे तो आपको इसका कम्प्लीट फायदा होगा यह देखें हमने इसमें एक ठैली डाल दी है अब हम इसमें अपनी दूसरी ठैली को डाल देते हैं और आप यह भी देख सकेंगे कि इसमें जो तेल हम निकाल रहे हैं वह 400 ग्राम बीज में से कितना तेल आपको मिलेगा और अगर आप बजार से लेते हैं तो वह आपको कितना महंगा पड़ेगा अगर आप खुद बनाते हैं तो वह आपको कितना रीजिनेबल प्राइज में जो है वह पड़ जाएगा यह देखें इसको अब हम अपनी मशीन पर रखते हैं यह देखें यहां से जो है वह इसको प्रेस करना स्टार्ट करेगा तो भी हम इसका लीवर जब जैसे ही द्वाना स्टार्ट करेंगे यह नीचे आना शुरू हो जाएगा यह देखें और जैसे ही आइस्ता इस तक से प्रेस होना स्टार्ट होगा तो इसमें से तेल निकलना शुरू हो जाएगा और इस प्लेट में आजाएगा इस प्लेट में डाल लेंगे और आपको 100% नैच्रल दिखाएंगे मालकंगी का तेल निकाल कर जिसके बहुत ही जादा फाइदे है इसका सबसे जो बड़ा में फाइदा है वो यह है कि यह जो है वो फालिच को बहुत जल्दीरी कवर करता है सेकिंड अगर आप अपने जिसम के फैट को कम करने काते हैं उसका इसके लिए आप इसको बहुत ही एजिली यूज कर सकते हैं और आपके जिसम के किसी भी हिस्से के फैट को बहुत ही इजली जो है वो डिजॉल्फ कर सकता है और फ्रेंड्स इसका फायदा आपको उसी वक्त मिलता है जब आप इसको बिल्कुल 100% औरिजनल लेते हैं और नेचरल लेते हैं यह देखें इसका तेल जो है वो निकलना स्टार्ट हो गया है और यह ब सब्सक्राइब जो है निकल रहे हैं यह कोई भी प्रोसेस इसमें ऐसा यूज़ नहीं किया गया जिससे इसका कोई भी जो है वो अज्जाद जाया हो तो यह आप देख सकते हैं महल कंगनी का तेल ओरिजनल नैच्रल आ किस तरह से निकल रहा कि देखें फ्रेंड्सिसमें से काफ़ी ज़ादा तेल में डाल कर दिखते हूं तो रचा होता है और इसको हम तेल में निकाल थे हैं अधियर का अधियर काम एक आधि निखाते हैं आधि का यह देखिए इसका अधिया किलर आधिया वर्च में रचाए हैं इसको आपको बोतल में डालके दिखाते हैं। यह देखें। यह लाए हिए। अनुखिण है। यह कफिर घर कलर है। यह बिलकुल नैचरल इस वक्त हालत नहीं किया गया है। विक शाव है। यह का है। कॉर्ण प्रॉस्जर नहीं की एंद कि सेटेयों नहीं पर कुछक करते हैं और बनीडरे अभ्यास कुछुछ nutritious टॉप implacation ड्राइश छीचप, बनीडरे नहीं और तकूल जाएँ को टेस्ट कर ना चाहए तो आप टेस्ट कर सकते हैं और जुल्दियर को आपके लिए हैं कि गजिए औ игр कैसी चीज के अभर राप कॉई भी बिवह कने काज भी मॉल बवर श्यूट का ते पूरह लिखने का थे और यह दू परोई को पूरा थेखना हुआ द Commerce हमारी कॉल प्रेस पर आके किसी भी चीज का टेल खुट से निकाल कर देख सकते हैं मशीन को चलाकर देख सकते हैं आपको पता चलेगा कि इसको हैंडल करना बहुत असान है चलाना बहुत असान है और आप किसी भी चीजिस इस इसमें से बहुत यह असानी के साथ तेल नकाल सकते हैं ज्रुद झाला चाहिए उसके लिए आप इससे ब बड़ा गिलास हें जो उसके बड़े गिलास को हमेरे पार पास ऒाल जास यूज कर सकते तो हम इसके लिए छोटा गिलास यूज करते हैं इसमें आप 100 ग्राम तक चीज का तेल जो है वो निकाल सकते हैं तो अगर अगर ऐसी चीज भी है योग आपने इसका तेल निकालना आप तो इसमें ग्लास तो इससे अकरीब तो इसके लिए बड़ा गिलास है वो यूज कर सकते हैं और आप अगर चाहें तो हमारी कोल्ड प्रेस पर आकर इसको लाइव जो है खूद से देख सकते हैं निकलता वा यह आप देख सकते हैं जैसे जैसे इसकी बबल हट रहे हैं इसका कलर जो है वह क्लियर होता जा रहा है और इसे हम अभी बिल्कुल भी फिल्टर नहीं करें यह बिल्कुल जो नैच्रेल इसका कलर है वह है जो इस वक्त आपको नजर आ रहा है यह देखें बहुत ही खुब्सूरत रैड कलर है इसका कि अध़्यगर्स के लिए प्रॉसेस के ड़िके बगार कर मालकंगינी का तेल है और हम अपनी नैक्ट विडियों में 5 इन्शाथा में एसके घरान का यहां जाएंगे बहुत ही जादा फाइदे वाला तेल ही है और आप इसको इसको इस्तमाल करके जरूर देखे तो दोस्तो हमने OL बनाना भी सीख लिया अब बात यह आती है कि यह 440 रूपए का मार्केट के अंदर कैसे मिल सकता है दोस्तो इसकी मार्केट वैल्यू 220 रूपए पर केजी है जो कि आप स्क्रीन के उपर देख सकते हैं इंडिया मार्ट की वेबसाइट से आप 220 रूपए पर केजी आप इस प्रोड़क को खरी सकते हैं दोस्तो मैंने आपको बताया था 440 रूपए का खर्चा देखिए दोस्तो आप 2 केजी प्रोड़क के अंदर 1 लीटर ओयल तयार कर सकते हैं तो इसलिए मैंने आपको 220, 220, 440 रूपए हो गया 440 रूपए का खर्चा आपको बताया है और आप अप एमिजोन ये फिलिपकार्ड की वेबसाइट के उपर आप देख सकते हैं इसकी जो मार्केट वेल्यू है 50 ml की 500 रूपए है इस हिसाब से हम लगा सकते हैं 1000 ml की वेल्यू 10,000 रूपए हो जाती है मार्केट के अंदर आपने सारे कुरूप से देख लिए हैं आप बात ये आती कि हम इस बिजनिस को कैसे स्टार्ट कर सकते हैं देखे दोस्तों हमने सारी चीजे तो देख लिए कितने का यह मिल रहा है कितने में मार्केट में भिक रहा है और हम इसे कैसे घर पर बना सकते हैं कहां से हमें खरीदना है सब कुछ हमने जान लिया इसके बेनिफिट्स भी जान लियें सबसे इंपोर्टन बात यह आती हम इस प्रोड़क को मार्केट में सैल कैसे कर सकते हैं देखे दोस्तों अभी हमें कुछ बहुत बड़े लेवल पर इस बिजनेस को स्टार्ट करना है अब यह हमें एक छोटी से लेवल पर इस बिजनेस को स्टार्ट करना है हमें इस प्रोड़क को मेजोन फिलिपकर्ड की वेबसाइट पर जहां पर यह 10,000 रुपए लिटर के साफ से भिक रहा है हमें वहाँ पर इस प्रोड़क को 5,000 रूपे लीटर के साब से चैल करना है मतलब कि जहाँ पर ये 50 ml 500 रूपे का मिल रहा है वहाँ पर हमें इस प्रोड़क को 50 ml 200 रूपे का देना है वो कि यह भी मतलब बिना किसी मिलाउट के गारंटी देता हूँ दोस्तो आप इस बिजनेस को इस तरीके से करेंगे तो कोई भी वेखती है आपसे इस प्रोड़क को आसानी से खरीद लेगा लेकिन इसके लिए आप कोई GST नमबर और एक license की जरौत पड़ती है उसके बिना आप इस बिजनेस को इस टार्ट नहीं कर सकते हैं वो सारी चीजे लेने के बाद में आप अपना seller account बना सकते हैं दोनों website के उपर और आप इसे जैसे मैंने बताया है उस तरीके से आप इसे market में sell कर सकते हैं गारंटी देता हूँ दोस्तो 101% आपको एक positive result मिलेगा 100% मिलेगा अगर नहीं मिलता है था मुझे comment करिए मैं आपको इसका अलग तरीका भी बता दूँ